नहुस्का हमारे साथ महजूद है मद्ध प्रदेश रंजी क्रिकर टीम के पूरू कपतान और कोच श्री देवाशिष निलोसी जी आईए उनसे बात करते हैं टीम इंडिया के वर्ल कप मिशन की निलोसी जी आपका बहुत स्वागत है थेक पहले तो कोने ये सीरीज में भारत बिल्कुल सही है आपका कहना कि हम पिछले पूरा जो टूर देखने उसमें त्रिकोणी शंकला ही नहीं हम हमारा टेस्ट माचेश की सीरीज भी देखेंगे तो हम कोई मैच जीत नहीं पाएं जो एक व्यक्तिकर तोर पे अगर मैं जहां व्यक्तिकर तोर पे सोचना कर अबRepरेशन होती है किसी बहुत एहम टौर्नामेंट के लिए वड कप कोई छोटा मोटा टौर्नामेंट नहीं होता है बहुतबडा टौरनामेंट है जिसके लिए टौर्नामेंट खतम होने के बाद हम यह की में जो हैं हम सब भी देखके यह मैसूस कर भाएंगे कि हम जो हारे हैं वो सिर्फ हमारी प्रप्रेशन की नहीं होने की वज़े से हारे हमारा टीम मैनेजमेंट उन सब चीजों को जो एक गणिती किस तरह से तयार होना चाहिए एक माहौल ड्रेसिंग रूम में एक टीम में माहौल कैसा हो हमारा चाहिए वो सब कही न कहीं चूँ जो रही है वो हमारे टीम मैंडमेंट की रही है और हार का मुख्य कारण भी है जिसा कि आपने कहा कि हार और जीत खेल के दो पहलों लेकिन मुकाबले में तो कही नदर आने चाहिए इसके बीचे क्या आप मानते हैं कि टीम सहीं हो ज है क्योंकि हम फॉर्चुनेट थे कि टीम को वहीं पर आपका टूर रहा जहां वालकब खेलना है को आप यह भी नहीं कह सकते कि हम एदब से जाके हम को कमडेट करना पड़ा उस वैदर को या उन विकेट्स को तो आप पिछले कई दिनों से वहीं है वहीं प्रैक्टिस कर र हमारा जो फार्स्ट एलेवन कहले या फ्र्रेंट लाइन कहले वहीं हम उसे टयार नहीं कराएं वहीं अभी हम हमारे सारे क्स्प Tabii मेंट चलते आएं यह जो टूर था यह एक्स्पेरिमेंट का re provided यह सारे एक्स्पेरिमेंट आपको पहले करके और एक पीम का सहींझन हो ज होती है टीम मैनेजमेंट का दाई तो होता है कि उस प्लेयर को वो रिस्पॉंजबिल्टी समझाए और उसको भी मालूब होना चीए कि इस टीम के लिए मेरी का रिस्पॉंजबिल्टी है अगर मुझे सर्टन्टी नहीं होगी कि मैं खेलूंगा नहीं रिस्पॉंजबिल्टी को जो अंदर से आने सेंगों कभी न हापनी। तो सबसे इंप्रेंटेंट है टीम सही है जो अभी तक होता है है सीरीज में मैं समझता हूं कि आज भी हमारे पास वक्त है अगर इस वक्त को भुषा कर पाएंगे अन्यथा यही सामन्जया स्त्व